हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं मनीष शंकर तिवारी और आप लोग देखना शुरू कर चुके हैं e-Classes By Manish Sir. हम लोग पढ़ रहे हैं कक्षा 10 का सामाजिक विज्ञान और उसके अंतर्गत इतिहास विषय की किताब हमने उठाई थी और पहला अध्याय था यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय। सारे कंटेंट सात भागों में सुविधा की दृष्टि से बना करके आपको मैं दिखा चुका हूं और उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। और उसके बाद पाठ के अंत में दिए गए प्रश्नोत्तरों को आपने हल करने की कोशिश भी की होगी। साथ ही साथ पाठ के अंदर जो चर्चा करें के अंतर्गत या गतिविधियों के माध्यम से जो परियोजना वर्क हैं, प्रोजेक्ट कार्य हैं, उनको भी आपने सॉल्व करने की कोशिश जरूर की होगी। और यदि नहीं की है, आपको कोई दिक्कत गई हो तो आपके लिए प्रश्नोत्तर और परियोजना कार्य मैं इस वीडियो के माध्यम से लेकर के आया हूं। तो चलिए हम आरंभ करते हैं। उसके पहले मैं आपको बता दूं कि यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय के अंतर्गत सात भागों में जो वीडियो हमने बनाए हैं, जो कंटेंट रेडी किए हैं, वो e-Classes By Manish Sir पर उपलब्ध हैं और उनकी लिंक यहाँ पर दी हुई है, जिसे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देख सकते हैं। साथ ही साथ ये जो कंटेंट है क्वेश्चन आंसर्स का, इसकी पीडीएफ कॉपी यदि आपको डाउनलोड करना है तो उस पीडीएफ कॉपी को डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना होगा, उसकी लिंक दी हुई है, उस लिंक पर आप क्लिक कीजिए और डाउनलोड कर लीजिए। इसके अलावा आपको और भी वीडियोस देखना है तो इसके लिए यूट्यूब पर जाकर आपको e-Classes By Manish Sir type करना पड़ेगा, आपको e-Classes By Manish Sir channel मिल जाएगा और आप उसमें सारे कंटेंट्स देख सकते हैं। चलिए प्रश्नोत्तर आरंभ करते हैं। बहुत लंबा वीडियो होने वाला है, इसलिए अपन ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लेंगे। चलिए देखते हैं। सबसे पहले आपकी पाठ्यपुस्तक में जब अध्याय यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय खत्म होता है, समाप्त होता है, उसके बाद अंतिम पेज पर भारत में राष्ट्रवाद का उदय, भारत में राष्ट्रीय जागरण की जब हम बात करते हैं उसके पहले संक्षेप में लिखिए करके क्वेश्चन आंसर दिए हुए। पहला क्वेश्चन है टिप्पणी लिखिए। टिप्पणी हमको लिखना है मैजिनी के ऊपर, काबूर, यूनान के स्वतंत्रता युद्ध, फ्रैंकफर्ट संसद और संघर्ष में महिलाओं की भूमिका पर। मैजिनी के बारे में जब हम बात करते हैं तो आपको बता दूं मैं कि मैजिनी जो है क्रांतिकारी व्यक्ति था, इसलिए क्रांति शब्द का उल्लेख मैजिनी के साथ जरूर करें। मैजिनी इटली के क्रांतिकारी थे और इनका जन्म जो है 1807 में हुआ था। ध्यान रखिएगा, सन यदि आप लिखते हैं तो आप एक अच्छे स्कोर की तरफ जा सकते हैं। सन वगैरह अगर आपको याद नहीं रहते हैं तो नंबर कम होंगे, पास तो आप हो जाएंगे लेकिन नंबर आपके कम हो जाएंगे। तो 1807 में इनका जन्म हुआ था। सबसे पहले जिस संगठन से जुड़े थे उसका नाम था कार्बोनारी संगठन। कार्बोनारी के बारे में कोई ज़्यादा डिटेल हमारी इस टेक्स्ट बुक में नहीं दी है, इसलिए हम इस पर ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे। ये कार्बोनारी नाम के सीक्रेट संगठन के सदस्य बन गए और जब 24 साल के हुए तो 1931 में लिगुरिया प्रांत में एक क्रांति हो रही थी, उसमें इन्होंने भाग लिया और क्रांति की कोशिशों को हवा दी।
इसकी वजह से इनको देश से निकाल दिया गया। लेकिन क्रांतिकारी विचारधारा वाला व्यक्ति था, चुपचाप रह ही नहीं सकता था। उसने देश से बाहर जाकर गुप्त रूप से दो संगठन तैयार कर लिए, एक यंग इटली के नाम से फ्रांस में और स्विट्जरलैंड में यंग यूरोप के नाम से। और मैजिनी का मानना था कि ये जो इटली है हमारा राष्ट्र, यह जो है ईश्वर द्वारा बनाया गया एक भौगोलिक इकाई है, प्राकृतिक इकाई है जिसको हम राष्ट्र कहते हैं, और इसलिए इटली को एकीकृत गणराज्य बनाना जरूरी है। इटली का अनुसरण करते हुए जर्मनी, स्विट्जरलैंड, पोलैंड में बहुत सारे गुप्त संगठन बनाए गए जो इसकी मदद करते और इटली को एक तरह से पूरा सपोर्ट मैजिनी के माध्यम से मिलने लगा था। रूढ़िवादी मतलब जो राजतंत्र व्यवस्था के समर्थक लोग थे वह मैजिनी के नाम से खौफ खाते थे। मैटरनिक तो मैजिनी को हमारी सामाजिक व्यवस्था का सबसे खतरनाक दुश्मन बोलता था मैजिनी के लिए। तो ये इटली के बारे में आपने देखा। अच्छा, दूसरा जो बंदा दिया है काबूर, काबूर भी इटली से जुड़ा है। मैजिनी एक तरह से विचारों का जनक है कि इटली को एकीकृत किया जाए। इसी मैजिनी के स्वप्न को साकार करने का पहला प्रयास अगर कोई करता है तो वह है count Camilli de Cavour. Count Camilli de Cavour का जन्म जो है वह कहाँ हुआ है, कैसे हुआ, ये मैंने अध्याय को स्टार्ट किया था जब आपको शुरुआत में बता भी चुका हूँ कि यह एक सामंती परिवार में जन्म लिया व्यक्ति था, बहुत ही पैसे वाले धनाढ्य परिवार का व्यक्ति था। लेकिन एक जो बात थी, विशेष बात जो इसके अंदर थी वह थी कि यह ना तो मैजिनी या गैरीबाल्डी की तरह क्रांतिकारी था और ना ही यह जनतांत्रिक या उदारवादी व्यवस्था का समर्थक था। यह जो है बाद में पीडमांट सार्डिनिया का प्रधानमंत्री बना। यह इटली के जो जेंटलमैन क्लास होती है उसकी तरह रहता था, हाई कॉलर क्वालिटी का व्यक्ति, हाई कॉलर स्टेटस का व्यक्ति था, धनी था, पढ़ा लिखा था, हाँ फ्रेंच भाषा बहुत अच्छा बोलता था और फ्रांस इसको अपने नज़दीक मानता भी था। और फ्रांस की इसकी नज़दीकियों के कारण ही इसने फ्रांस से कूटनीतिक गुप्त गठबंधन कर लिया, जिस गठबंधन के कारण जब इसकी सेना ऑस्ट्रिया से युद्ध लड़ रही थी तब फ्रांस तटस्थ होकर देखता रहा और इटली के एकीकरण की लड़ाई में गैरीबाल्डी का इसको सहयोग मिला। गैरीबाल्डी के सहयोग के बाद में जब इटली का एकीकरण हो गया तब एकीकृत इटली का जो राजा था वह बनाया गया विक्टर एमेनुअल को, और फिर विक्टर एमेनुअल ने काबूर को एकीकृत इटली का प्राइम मिनिस्टर मतलब प्रधानमंत्री बनाया। ठीक है ना। इसके बाद हम आगे देखते हैं यूनानी स्वतंत्रता युद्ध। यूनानी स्वतंत्रता युद्ध आंख बंद करके आप लिख सकते हैं कि 1821 में आरंभ हुआ। जिन लोगों को स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान देश से निकाल दिया गया था उन लोगों ने राष्ट्रवादी आंदोलन यूरोप में चलाया। यूरोप के लोगों को ये जो यूनानी कवि और कलाकार थे यह बात बताने में सफल हो गए कि यूनानी सभ्यता का जो पालना है वह यूरोप है। मतलब यूरोप में आज जो कुछ भी चल रहा है, जो कुछ भी परंपराएं हैं, संस्कृति है, वह यूनान, वो भी कौन सी यूनान, प्राचीन यूनान से निकली हुई है। मतलब यूरोप की सभ्यता का पालना ईसाई धर्म की सभ्यता का पालना किसी इस्लामिक राजा के कैद में है। बस इतनी बात थी कि पश्चिमी यूरोप के लोगों का ग्रीक के स्वतंत्रता सेनानियों को समर्थन मिलने लगा। ग्रीक जो है ऑटोमन साम्राज्य, तुर्की साम्राज्य जो एक इस्लामिक राजा, मुसलमान राजा था, उसका हिस्सा हुआ करता था। ईसाइयों को ये बात खराब लगती थी और इसलिए वो लोग किसी भी तरह से ग्रीक को या यूनान को कहें हम आज़ाद कराना चाहते थे। स्वतंत्रता संघर्ष रंग लेके आता है। 1832 में कुस्तुनतुनिया की संधि होती है। ये समय आपको याद रखना है महत्वपूर्ण। कुस्तुनतुनिया की संधि के माध्यम से यूनान को स्वतंत्र देश की मान्यता प्राप्त हुई थी और इसकी आज़ादी की लड़ाई से पूरे यूरोप के पढ़े लिखे वर्ग में राष्ट्रवाद की भावना मजबूत हुई थी। तो ये यूनान का स्वतंत्रता संघर्ष हो गया। फिर होता फ्रैंकफर्ट संसद, सबसे महत्वपूर्ण। फ्रैंकफर्ट संसद के बारे में सवाल अक्सर पूछा जा सकता है। और फ्रैंकफर्ट संसद एक्चुअल में क्या है, हमने आपको पहले ही बताया था कि 1848 में उदारवादी आंदोलन चल रहा था और जर्मनी के विभिन्न राज्यों के 831 प्रतिनिधि चुनकर सेंट पॉल चर्च में बड़े जुलूस के साथ में पहुंचे थे और वहां पर वे एक संविधान बनाते हैं। एक साल तक वहां पर संसद का आयोजन होता है। साल भर तक लोगों का आना जाना, उठना बैठना और संविधान का निर्माण चलता रहता है। एक साल बाद संविधान का निर्माण होता है और यह निर्णय लिया जाता है कि अब इस संविधान के अनुसार एक राजा चुना जाए और वह राजा संसद के अधीन कार्य करेगा। इसके लिए प्रशिया के राजा, प्रशा के राजा को तैयार किया जाता है, लेकिन प्रशा का राजा फ्रेडरिक विलियम चतुर्थ जो है वह इस अनुरोध को ठुकरा देता है, बोलता है नहीं, मुझे ऐसा काम नहीं करना है, और वह अन्य राजाओं से हाथ मिला लेता है और फिर बाद में सेना की मदद से फ्रैंकफर्ट संसद को भंग कर दिया जाता है। राष्ट्रवादी संघर्षों में महिलाओं की भूमिका। उदारवादी आंदोलन में महिलाओं ने हमेशा पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर सहयोग किया है। इसके बावजूद भी महिलाओं को उनके वाजिब हक पुरुषों के द्वारा नहीं दिए गए हैं। ऐसा ही होता है जर्मनी में भी। जर्मनी में भी उनको मताधिकार से वंचित कर दिया गया था। फ्रांस में भी हम लोगों ने पहले भी देखा था। फ्रांस में 1946 में जाकर जब हमारा देश आज़ाद हो रहा था तब जाके फ्रांस में महिलाओं को मताधिकार मिले और उनको आगे बढ़ाया गया। सेंट पॉल चर्च में फ्रैंकफर्ट संसद में महिलाओं को एक सुविधा दी गई कि उनको केवल दर्शक दीर्घा में बैठने की अनुमति मिली। वे केवल दर्शक दीर्घा में बैठकर राजनीतिक गतिविधियों को केवल देख सकती थीं, उसमें भाग नहीं ले सकती थीं। ठीक है, इन प्रश्नों के उत्तर आप अन्य तरीकों से लिखना चाहते हैं तो वो भी नीचे दिए हुए हैं, बिंदुवार करके। ये हमने इकट्ठे एक पैराग्राफ के रूप में लिखे हैं, आप चाहें तो पॉइंट आउट करके लिख सकते हैं, जैसे मैजिनी के बारे में यहाँ पर दिखाई दे रहा है। नीचे दो नंबर पर काउंट कैमिलो दे काबूर के बारे में टिप्पणी लिखिए, यूनानी स्वतंत्रता युद्ध पर टिप्पणी लिखिए, इसके बाद नीचे राष्ट्रवादी संघर्षों में महिलाओं की भूमिका और फ्रैंकफर्ट संसद, इसके बारे में आपको विस्तार से मैं बता चुका हूँ। वीडियोज़ में भी आप देखिए और प्रश्नों को आप उत्तर लिखना चाहते हो तो इस तरह से आप इनके उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं फ्रांसीसी लोगों के बीच सामूहिक पहचान का भाव पैदा करने के लिए फ्रांसीसी क्रांतिकारियों ने क्या कदम उठाए। जब किसी देश को एकीकृत किया जाता है, उसको राष्ट्र राज्य का जामा पहनाया जाता है, तो उस राष्ट्र के लोगों के बीच में सामूहिकता के भाव पैदा हों, विरासत के प्रति उनके साझापन आए, ये तैयारियां की जाती हैं। तो उसके लिए वहाँ के लोगों ने भी इस तरह की तैयारियां की थी और इसके लिए रुमानिवाद का सहारा लिया गया, रोमांटिसिज्म का सहारा लिया गया। ये बताया गया कि हमारी एक सांस्कृतिक विरासत है, हमारी एक साझी विरासत है, हमारी सांस्कृतिक धरोहर है, इस भावना को बल दिया गया। और उसके लिए जो काम किए गए वो ये किए गए थे कि सबसे पहले उनको जो है पितृभूमि और नागरिक जैसे विचारों को संयुक्त रूप से सामुदायिक बल प्रदान किया गया, सामुदायिक नाम दिया गया। मतलब पहले जो लेडीज़ एंड जेंटलमैन था उसकी जगह पर यह बताया गया कि जैसे हमारे यहाँ हम बोलते हैं मातृभूमि, ऐसे वहाँ फ्रांस में बताया गया कि ये पूरी की पूरी जो फ्रांस की भूमि है ये हमारी पितृभूमि है और हम इसके नागरिक हैं। और जब लोगों को ये महसूस हुआ तो उनमें सामूहिक पहचान के भाव पैदा हुए। राजा को हटा करके राजा का जो राजध्वज था उसकी जगह पर एक नया फ्रांसीसी तिरंगा चुना गया। उसके तीन रंग नीले, सफ़ेद और लाल चुने गए। सक्रिय नागरिकों द्वारा एक सभा बनाई गई, उसका नाम रखा गया नेशनल असेंबली। और यही नेशनल असेंबली जो है एक तरह से फ्रांस की संसद का काम करती। राष्ट्र के नाम पर कई स्तुतियां रची गई, कवियों के द्वारा अलग-अलग गीत कविताएं रची गईं और शपथ ली गई, शहीदों का गुणगान हुआ, राष्ट्रवादी भावनाओं का संचार हुआ। बाद में एक केंद्रीय प्रशासनिक व्यवस्था लागू की गई जिसमें सभी नागरिकों के लिए समान कानून बनाए गए, कोई छोटा या बड़ा नहीं रखा गया। इसके अलावा आयात निर्यात शुल्क समाप्त कर दिए गए, नापतोल की व्यवस्था एक कर दी गई और सबसे अच्छी बात जो हुई वह फ्रेंच भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा दिया गया और अन्य भाषाओं को हतोत्साहित करने का प्रयास किया गया। इस तरह से फ्रांसीसी लोगों में सामूहिक पहचान का भाव पैदा होता है। मारियान और जर्मेनिया कौन थे, जिस तरह उन्हें चित्रित किया गया उसका महत्व क्या था? तो फ्रांस में राष्ट्र के प्रतीक के रूप में एक लोकप्रिय ईसाई महिला का नाम दिया गया और वह नाम था मारियान। भारत में हम भारत माता बोलते हैं, फ्रांस में फ्रांस माता ना बोलकर, मदर ऑफ फ्रांस ना बोलकर मारियान उसको बोला गया। और पहचान वही लाल टोपी, उनका तिरंगा और कलगी उसके साथ जोड़ दिया गया। इसको सार्वजनिक चौराहों पर इसकी प्रतिमा लगाई गई ताकि लोगों को अपने राष्ट्रीय प्रतीक से जुड़ाव महसूस हो और देश के प्रति उनके अंदर एकता का, राष्ट्रवाद का भाव संचारित हो। इसी प्रकार जर्मनी में जर्मन राष्ट्र के रूपक के रूप में चुना गया था जर्मेनिया देवी को, और उनको बलूत वृक्ष मतलब जो ओक का पेड़ होता है उसके पत्तों का मुकुट पहनाया गया। परीक्षा में पूछा जा सकता है कि बलूत वृक्ष का ही मुकुट क्यों, तो उसका कारण है कि बलूत जो है वह वीरता का प्रतीक माना जाता था जर्मनी में, इसलिए। तो जिस तरह से जर्मेनिया और मारियान को चित्रित किया गया उसका बहुत व्यापक महत्व है। मारियान की प्रतिमा को स्वतंत्रता, बंधुता और न्याय का प्रतीक माना गया, जिससे जनता में राजनीतिक भावनाओं का संचार हुआ। और इसी प्रकार जर्मेनिया के चित्र को देखकर स्वतंत्रता, शक्ति, बहादुरी, शांति और नए युग का सूत्रपात होता है। जर्मनी की जनता में इससे राष्ट्र के गौरव का ज्ञान होता है। अगला क्वेश्चन, जर्मनी के एकीकरण की प्रक्रिया को संक्षेप में समझाइए। तो आपको बता दूं कि जर्मनी की एकीकरण की प्रक्रिया बेसिकली अगर हम देखें तो इसकी शुरुआत नेपोलियन बोनापार्ट के द्वारा की जाती है। 300 टुकड़ों में बटे हुए जर्मनी को उनचालीस राज्यों का एक संघ बना दिया जाता है और फिर ये उनचालीस राज्यों का संघ ही आगे चल के एकीकृत जर्मनी के रूप में सामने आता है। 1815 में जब नेपोलियन बोनापार्ट हार जाता है तब भी जो जर्मन राइन संघ था उसको यथावत बनाया रखा जाता है, लेकिन अब उसको पहले से कमज़ोर कर देते हैं और उसको ऊपर ऑस्ट्रिया को थानेदार बनाकर बैठा देते हैं, वहाँ पर ठेकेदार बनाकर बैठा देते हैं। और जर्मनी की जनता के अंदर रुमानीवाद की भावनाएं धीरे धीरे करके योहान फ्रीडगार्ड जैसे दार्शनिकों के माध्यम से प्रचारित और प्रसारित की जाती है। लोगों के अंदर ये भावना आती है कि ये ठेकेदार, ये थानेदार जो ऑस्ट्रिया बैठा है हमारे सिर पर, इससे हमको मुक्ति पाना है। और इसके लिए सबसे पहले फ्रैंकफर्ट संसद आयोजित की जाती है। फ्रैंकफर्ट संसद का उद्देश्य था जर्मनी को एक राष्ट्र बनाना और उस योजना को फेल कर दिया जाता है। राजा और उसकी फौज मिलकर इस योजना को दबा देते हैं। लेकिन बाद में फिर प्रशा का जो प्रधानमंत्री होता है ऑटो वॉन बिस्मार्क, वह जर्मन संघ का एकीकरण का आंदोलन आरंभ करता है, उसका नेतृत्व करता है और जर्मनी के एकीकरण का जो जनक है वह बिस्मार्क बन जाता है। बिस्मार्क इसके लिए सात वर्षों में तीन युद्ध लड़ता है, 1864 डेनमार्क, ऑस्ट्रिया और 1871 में फ्रांस। तीनों में प्रशा की जीत होती है और जर्मनी के एकीकरण की प्रक्रिया पूरी हो जाती है। फिर 1871 में वर्साय के महल में एक एक सम्मान समारोह आयोजित किया जाता है और फिर प्रशा के राजा विलियम फर्स्ट को जर्मनी का सम्राट घोषित कर दिया जाता है। इस तरह से जर्मनी के एकीकरण की प्रक्रिया पूर्ण होती है। इसके बाद हम देखते हैं अगला प्रश्न, अपने शासन वाले क्षेत्रों में शासन व्यवस्था को ज़्यादा कुशल बनाने के लिए नेपोलियन ने क्या बदलाव किए?
नेपोलियन ने बहुत व्यापक बदलाव किए। नेपोलियन की एक बात को हम याद रखें, नेपोलियन जब सेंट हेलेना द्वीप में कैद था तो उसने कहा था कि मुझे मेरे 40 युद्धों में जीत की वजह से भले याद ना रखा जाएगा, लेकिन मेरे द्वारा जो ये संहिता बनाई गई है इसकी वजह से मैं अमर हो गया हूँ। तो ये बात नेपोलियन कहता है और ये सच साबित होती है। शासन व्यवस्था को अधिक कुशल बनाने के लिए नेपोलियन ने बहुत सारे बदलाव किए, जिसको 1804 का सिविल कोड कहा जाता है, जिसे हम नेपोलियन कोड के नाम से भी जानते हैं। नेपोलियन ने जन्म पर आधारित विशेष अधिकार व्यवस्था को खत्म कर दिया और कानून के समक्ष सारे लोग बराबर होंगे इस नियम को लागू कर दिया। संपत्ति के अधिकार को सुरक्षित बनाया, प्रशासनिक विभाजन सरल किए, सामंती व्यवस्था खत्म की, भूदासत्व और जागीरदारी शुल्क हटा दिए। शहरों में जो कारीगरों के यूनियंस थीं, जो दबाव बनाया करती थी, उनके कंट्रोल को समाप्त कर दिया और यातायात तथा संचार के नए नियम बनाए गए, उनमें सुधार किए गए। किसानों, मजदूरों, कारीगरों, उद्योगपतियों को अपने अपनी फील्ड में काम करने की स्वतंत्रता प्रदान की गई कि आप जिस भी तरह से काम करना चाहें कीजिए, राष्ट्र का उत्थान होना चाहिए। इसके अलावा एक सबसे महत्वपूर्ण कार्य जो किया गया था वह था मानक नापतोल के पैमाने चलाना और एक राष्ट्रीय मुद्रा चलाना। यदि ये कहें कि जर्मनी के एकीकरण की प्रक्रिया में ये जो आर्थिक एकता थी यही सबसे महत्वपूर्ण थी, तो यह अतिशयोक्ति नहीं होगी। जब नापतोल की प्रणाली एक जैसी हो गई, एक ही मुद्रा हो गई, तो लोगों के अंदर आर्थिक एकता स्थापित हो गई, जिसकी वजह से उनमें राष्ट्रीय एकता के भाव आने लगे। अगला प्रश्न देखते हैं, छठवां, उदारवादियों की 1848 की क्रांति का क्या अर्थ लगाया जाता है? उदारवादियों ने किन राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक विचारों को बढ़ावा दिया? क्वेश्चन को हल करने के पहले क्वेश्चन को पढ़ना बहुत जरूरी होता है। 1848 की क्रांति का अर्थ, सीधा सीधा अर्थ यह है कि नया मध्यवर्ग व्यक्तिगत स्वतंत्रता और कानून के समक्ष सभी की समानता का प्रबल पक्षधर था, यही अर्थ लगाया जाता है। इसके अलावा दूसरा कोई अर्थ नहीं है। हाँ, नया मध्यवर्ग जो है अपनी आर्थिक उन्नति चाहता था, इसलिए उसने संपत्ति का जो निजी संपत्ति का जो अधिकार था उसकी वकालत की थी। तो राजनीतिक दृष्टिकोण की बात करें तो इनका यह उद्देश्य था कि राजतंत्र की व्यवस्था खत्म हो और राजा आम सहमति से सरकार चलाए, तानाशाही का अंत हो, पादरियों को मिलने वाली विशेष सुविधाएं बंद हों, ये चाहते थे। और एक संविधान के द्वारा प्रतिनिधि व्यवस्था पर आधारित सरकार चले, यह उदारवादियों द्वारा राजनीतिक दृष्टिकोण अपनाया गया। उदारवादियों ने एक और बात कही कि निजी संपत्ति के अधिकार को सभी के लिए उपलब्ध होना चाहिए। सामाजिक दृष्टिकोण की बात करें तो ये मनुष्य मात्र को, व्यक्ति मात्र को कानून के समक्ष बराबर मानते थे और उसकी आज़ादी के प्रबल पक्षधर थे। ये चाहते थे कि हर व्यक्ति आज़ाद हो। हालांकि इन्होंने भी बाद में गरीब पुरुषों और महिलाओं को आज़ादी नहीं दी थी। समाज में ऊंच नीच के भेदभाव को जरूर खत्म किया था, सबको समान अधिकार मिलने की बात इन्होंने की थी। और सबसे बड़ी बात, निजी संपत्ति के अधिकार की वकालत करने की वजह से इन्होंने गरीब गुरबों की मांगों को एक तरह से नकार दिया था। अब हम बात करते हैं आर्थिक दृष्टिकोण की। तो नेपोलियन कोड की कई विशेषताओं में सबसे महत्वपूर्ण विशेषता यही थी आर्थिक दृष्टिकोण। नवोदित मध्यम वर्ग भी आर्थिक उदारवाद का पक्षधर था। कई तरह की मुद्राएं, नापतोल के कई मानक और अनेक चुंगी नाकों से आर्थिक गतिविधियों में रोड़े अटकते थे और नया व्यवसायी वर्ग इस एकीकृत आर्थिक इलाके की मांग कर रहा था। जब आर्थिक एकीकरण हो गया तो माल का आना जाना, लोगों का आना जाना और पूंजी का आना जाना बहुत ही सरल, सहज और सुगम हो गया। आर्थिक एकीकरण ने ही जर्मनी के राष्ट्रीय एकीकरण की नींव रखी। इस बात को आप चाहें तो एक नया क्वेश्चन भी बन सकता है इस पे कि, कि समझाइए कि किस तरह से आर्थिक एकता ने जर्मनी में राष्ट्रीय एकीकरण की नींव स्थापित की। तो आप यही सब लिख सकते हैं। इसके यदि आप अन्य तरीके से उत्तर लिखना चाहते हैं तो इस प्रश्न का राजनीतिक विचार अलग-अलग दिया हुआ है कि इनके राजनीतिक विचार थे प्रेस की स्वतंत्रता। जब आज़ादी की बात करते हैं तो हर तरह की आज़ादी होती है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, लेखन की स्वतंत्रता, ये सारी चीज़ें राजनीतिक विचारों के अंतर्गत आ जाते हैं। सामाजिक विचार, आर्थिक विचार, ये आपके दो दो पॉइंट्स में यहाँ पर लिखे गए हैं। इसके बाद सातवां क्वेश्चन, यूरोप में राष्ट्रवाद के विकास में संस्कृति के योगदान को दर्शाने वाले तीन उदाहरण। संस्कृति के विकास को दिखाने वाले तीन उदाहरणों में एक तो सबसे पहला हम पोलैंड का उदाहरण देखते हैं, जिसने रूस के खिलाफ में अपने लोक नृत्यों के माध्यम से, पोलनेस और माजूरका जैसे लोक नृत्यों के माध्यम से उसने राष्ट्रीय नेतृत्व किया, राष्ट्रीय भावना का नेतृत्व किया, इनको नृत्यों को राष्ट्रीय प्रतीकों में बदल दिया। और इसके साथ ही पोलिश भाषा जो थी उसको भी उन्होंने रूस के खिलाफ संघर्ष का प्रमुख हथियार बनाया। दूसरा, यूनान के स्वतंत्रता संघर्ष के लिए जो देला देलाक्रोवा नाम का एक चित्रकार था, फ्रांसीसी चित्रकार, उसने अपना चित्र बनाया था। उसने मसेकर एट कियास उस चित्र का नाम था, मतलब कियास द्वीप का कत्लेआम। वहाँ पर उसने जो भावनाएं दिखाई कि बीस हज़ार यूनानियों को किस तरह से तुर्कियों ने मार डाला है, उस चित्र को देखकर लोगों के अंदर यूनानियों के प्रति सहानुभूति हुई और ये दबाव डाला गया तुर्की के ऊपर कि आप इस तरह के अत्याचार मत कीजिए, यूनान को आज़ादी आज़ादी दे दीजिए। तो दूसरा राष्ट्रवाद में संस्कृति का योगदान मतलब चित्रकारी का। और तीसरा हम देखते हैं जर्मनी में अतीत के किस्से गढ़कर वर्तमान को गढ़ने की कोशिश की गई थी। योहान गॉटफ्रीड के अलावा ग्रिम बंधुओं की जो फेयर फेरी टेल्स थी यानी कहानियाँ थी, उन्होंने सारे जर्मनी के गांव-गांव ढूंढकर, खोजकर, घूमकर जो कहानियाँ इकट्ठी की थी, किस्से इकट्ठे किए थे और लोगों को बताया था कि आपका जर्मनी ऐसा था जिसको बदल दिया गया है, और फ्रांसीसी वर्चस्व को जर्मनी से हटाने के लिए इन्होंने ये सारा किया था और अंततः जर्मनी की राष्ट्रीय पहचान को बनाने में फेरी टेल्स जो थी ग्रिम बंधुओं की वह कामयाब हुई। अगला क्वेश्चन, किन्हीं दो देशों पर ध्यान केंद्रित करते हुए 19वीं सदी के राष्ट्र किस प्रकार विकसित हुई ये बताइए। इटली के बारे में हमने काबूर को पढ़ा तो उसमें देख लिया है कि इटली मैजिनी का स्वप्न था कि एकीकृत हो। काबूर उस स्वप्न को साकार करने के लिए ऑस्ट्रिया से लड़ता है, फ्रांस के साथ संधि करते हुए, और लोम्बार्डी का क्षेत्र, परमा, मैडोना का क्षेत्र जीत लेता है और इटली के एकीकरण की प्रक्रिया को आरंभ कर देता है। इसी तरह से दूसरा हमने यूनान का देखा कि ऑटोमन संस्कृति जो थी वह उसके विरुद्ध खड़े हो जाते हैं। एक्चुअल में क्या होता है, यूनान की जो ग्रीस कल्चर थी वह यूरोपीय सभ्यता के नज़दीक थी। यूरोपीय सभ्यता मतलब क्रिश्चियनिटी के अंतर्गत थी और ऑटोमन साम्राज्य जो था वो इस्लामिक स्टेट था। तो इस वजह से इन लोगों के बीच में बहुत ही ज़्यादा गहरी सांस्कृतिक खाई थी और ये इस वजह से इनके बीच में संघर्ष हुआ और अंत अंततः संघर्ष की जीत हुई। इसके अलावा हम बेल्जियम को भी देख सकते हैं, जिसको यूनाइटेड किंगडम ऑफ नीदरलैंड्स का एक हिस्सा बना दिया गया था ब्रसेल्स के नाम से, उसने अपनी आज़ादी की घोषणा की थी। और दूसरा हम देखते हैं पोलैंड का, जो पोलैंड को वियना कांग्रेस के माध्यम से जब उसका एक हिस्सा रूस को दे दिया तो रूस की खिलाफत की और आगे चल के ये लोग रूस से मुक्त भी हो गए थे। नौवां क्वेश्चन, ब्रिटेन में राष्ट्रवाद का शेष यूरोप के इतिहास से किस प्रकार भिन्नता है, स्पष्ट करें। बहुत भिन्नता है। यूरोप में जो राष्ट्रवाद आया था, फ्रांस की बात करें, जर्मनी की बात करें, इटली की बात करें, पोलैंड की बात करें, बेल्जियम की बात करें या यूनान की बात करें, बाल्कन समूह की बात करें, यहाँ पर लड़ लड़कर लड़ लड़कर इन अपने विरोधियों से लड़कर राष्ट्रराज की स्थापना की गई थी। लेकिन ब्रिटेन में ऐसा नहीं था। ब्रिटेन में क्या किया था, उदारवादियों ने एक लंबे समय अंतराल में चलते हुए धीरे धीरे करके अपने आसपास के द्वीपों को इंग्लैंड जो एक राष्ट्र था उसने हड़प लिया। धीरे धीरे करके राज सत्ता को भी उसने अपने पक्ष में ले लिया, अपने फेवर में ले लिया और धीरे धीरे करके स्कॉटलैंड, वेल्स और आयरलैंड को अपने कब्जे में जमा लिया। ये सारी चीज़ें आप इसको अपनी भाषा में चाहे तो लिख सकते हैं या जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है वैसा भी आप लिख सकते हैं। अगला और अंतिम प्रश्न जो पाठ्य पुस्तक पर आधारित है, बाल्कान प्रदेश बाल्कन प्रदेशों में राष्ट्रवादी तनाव क्यों पनपा? तो भाई बाल्कान जो देश क्षेत्र थे इसके बारे में आपको ये पता होना चाहिए कि ये किसके अंतर्गत था। बाल्कान क्षेत्र जो था वो ऑटोमन साम्राज्य का हिस्सा हुआ करता था। ऑटोमन साम्राज्य से ये लोग आज़ाद हो गए। अनेक स्टेट्स में रोमानिया, बुल्गारिया, मैसेडोनिया, ग्रीस सब अलग हो गए। जब ये अलग हो गए तो ये लोग सारे के सारे लोग एक दूसरे से धक्का मुक्की करने लगे। जैसे हम लोग सीट पे बैठते हैं, बस की सीट पर बैठने के लिए एक दूसरे को धक्का देते हैं कि ये मेरी जगह है, ये मेरी जगह है। इसी तरह से यहाँ पर धक्का मुक्की शुरू हो जाती है अपने इलाके के विस्तार के लिए। ये लोग अपने क्षेत्रफल को बढ़ाने का बोलते हैं आज़ादी के बाद कि ये मेरा हिस्सा है, ये मेरा हिस्सा। इस वजह से इन राष्ट्रों में जो राष्ट्र बारह, दस, ग्यारह राष्ट्र आपस में उस क्षेत्र में थे, आपस में खूब लड़ते झगड़ते हैं, खूब ईर्ष्या जलन रखते हैं। इनकी जलन और लड़ाई को देख करके बड़ी महाशक्तियां भी बाल्कन क्षेत्र में हस्तक्षेप करने लगती हैं। उन बड़ी महाशक्तियों में भी आपस में संघर्ष होता है, यहाँ पर बाल्कन क्षेत्र के राष्ट्रों में भी आपस में संघर्ष होता है। अब उनके आपसी संघर्ष और इनके आपसी संघर्ष मिला करके उस क्षेत्र में एक राष्ट्रवादी तनाव को व्यापक स्वरूप प्रदान कर देते हैं और यह व्यापक स्वरूप अंततः जा करके महान विपदा के रूप में पूरे विश्व के सामने आता है और उस महान विपदा का नाम होता है प्रथम विश्व युद्ध। ये सारी चीज़ें आप लिख सकते हैं। अब पाठ्य पुस्तक पर आधारित यह जो प्रश्नोत्तर थे समाप्त होते हैं। अब एक स्टूडेंट ने हमसे कहा था कि सर एमसीक्यूज हल करा दीजिएगा, मतलब बहुविकल्पी प्रश्नों को आप जरूर कराइएगा। तो इसमें लगभग सत्तर अस्सी बहुविकल्पी प्रश्न हैं जो आपको दिखाई दे रहे हैं, इनको आप हल कर सकते हैं और इनको आप देख सकते हैं। कलाकार फ्रेडरिक सारियू किस देश के थे? उत्तर आएगा फ्रांस के। राष्ट्रवाद क्या होता है? राष्ट्रवाद अपने देश और अपने इतिहास और अपनी संस्कृति को मजबूत करने के लिए उसके प्रति मजबूत भक्ति होती है। जनमत संग्रह मतलब किसी भी प्रस्ताव के संदर्भ में उसके समर्थन में स्वीकार या अस्वीकार करने के लिए प्रत्यक्ष वोट देना जनमत संग्रह कहलाता है। अर्नेस्ट रेनन का मानना था कि राष्ट्रों का अस्तित्व एक आवश्यकता है। क्यों? क्योंकि राष्ट्रों के अस्तित्व से लोगों की स्वतंत्रता सुनिश्चित होती है। लोगों की स्वतंत्रता सुनिश्चित करने के लिए राष्ट्रों का अस्तित्व होना जरूरी है। समानता की बात नहीं करता रेनन कि समानता के लिए जब स्वतंत्रता आएगी तो समानता के भाव आने लगेंगे। वियना कांग्रेस में कौन सा देश शामिल नहीं था? तो इसके लिए आपको याद करना पड़ेगा। जैसे इस ऑप्शन में मैंने स्विट्जरलैंड का ऑप्शन दिया था अगला, लेकिन हो सकता है कि आपको स्विट्जरलैंड का ऑप्शन ना मिले। तो कौन-कौन से राष्ट्र शामिल थे उनको आप याद रखिएगा। तो शामिल देश थे ब्रिटेन, रूस, प्रशिया और एक और चौथा देश था ऑस्ट्रिया। कौन सा देश था? ऑस्ट्रिया, याद रखिए आप। ये चार देश शामिल थे। अब इनमें से इन चारों में से कोई एक हटा के चौथा कोई दूसरा डाल दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि वियना के कांग्रेस में कौन सा देश शामिल नहीं था। तो भारत भी लिखा हो सकता है उसमें, पाकिस्तान भी लिखा हो सकता है उसमें, उसमें स्विट्जरलैंड के अलावा हो सकता है जर्मनी लिखा जाए। तो जर्मनी तो शामिल था, उस समय जर्मनी प्रशा के अंतर्गत आता था। अगला क्वेश्चन, पहली महान क्रांति फ्रांसीसी क्रांति। इसके बाद ये सातवां क्वेश्चन, आठवां, नौवां, इस तरह से आप लगातार इन क्वेश्चंस को हल कर सकते हैं। उदारवाद का अर्थ क्या है? चार में से एक है। उदारवाद का अर्थ है व्यक्ति के लिए स्वतंत्रता, आज़ादी और कानून के समक्ष समानता। यंग इटली की स्थापना मैजिनी ने की। सार्वजनिक मताधिकार, सभी वयस्कों को वोट देने का अधिकार। रूढ़िवाद की विशेषताएं क्या नहीं है? तो रूढ़िवाद परंपरावादियों ने पूर्व क्रांतिकारी दिनों के समाज को लौटाने का प्रस्ताव रखा और राजशाही को मजबूत करने के लिए आधुनिकीकरण के विचारों की खिलाफत की।
मान्यता प्राप्त ग्रीस की संधि, कुस्तुनतुनिया की संधि को कॉन्स्टेंटिनोपल की संधि भी कहा जाता है, कहा जाता है। इसके बाद पंद्रहवा जो क्वेश्चन है वह है, किसने कहा था कि जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी लग जाती है? मैटरनिक ने कहा था, ये ड्यूक मैटरनिक ऑस्ट्रिया का चांसलर था, ये इसने कहा था। इसके बाद पोलैंड के बारे में ये सारी चीज़ें आप ये वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन चौबीस से चौबीस इसमें दिए हुए हैं, पच्चीस से उनतीस तक के ये दिए हुए हैं। यहाँ पर मैजनी का संबंध किस संगठन से था? तो कार्बोनरी से था। किस शासन की स्थापना वियना कांग्रेस द्वारा स्थापित की गई थी? तो 1815 में बूर्बो राजवंश को पुनर्स्थापित किया गया था वियना कांग्रेस के द्वारा। इस तरह से विलियम फर्स्ट कहाँ का शासक था? प्रशा का शासक था। विलियम चतुर्थ के बाद यह आया था, फ्रेडरिक विलियम चतुर्थ के बाद। जॉलवेराइन की स्थापना किस राज्य ने की थी? ये महत्वपूर्ण है। जॉलवेराइन की स्थापना प्रशा ने की थी। हंगरी की भाषा क्या थी? ये महत्वपूर्ण है बहुत ही, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है कि हंगरी की जो भाषा थी वो क्या थी। क्योंकि पूरे पार्ट में हंगरी को लेकर के बहुत ज़्यादा कुछ नहीं दिया गया है, केवल इतना दिया है कि हंगरी की भाषा मैग्यार भाषा थी। और इसके अलावा ये दिया गया था कि ऑस्ट्रिया ने जब हंगरी को ऑटोनोमस स्वायत्तता प्रदान की थी तो हंगरी के मैग्यारों को निरंकुश शासन व्यवस्था स्थापित करने में आसानी गई थी, सिर्फ इतना लिखा हुआ है। तो इसलिए मैग्यार शब्द का बार बार हंगरी के संदर्भ में प्रयोग किया गया, इसलिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और दो ही जगह किया गया है। यंग इटली का संस्थापक Mazzini, young Europe Mazzini, young Poland वगैरह मैजनी से इंस्पायर होकर किया है। ये मैटरनिक की व्यवस्था का उद्देश्य, पुरानी मैटरनिक जो है रूढ़िवादी विचारधारा वाला था और मैटरनिक ऑस्ट्रिया का चांसलर था। नेपोलियन के कोड में कुल कितने कोड थे? ये आपकी कोर्स का हालांकि नहीं है, लेकिन फिर भी एक डाल दिया ताकि ये आपको याद रहे। तो कुल पांच कोड थे, उसके अंतर्गत पीपल, लोग, व्यवसाय, शिकायतें, वाक्यों के बारे में और कारावास, ये पांच बिंदुओं को, पांच पॉइंट्स को शामिल किया गया था। इसके इर्द गिर्द पूरे नेपोलियन की सिविल संहिता तैयार हुई थी। जर्मनी और इटली के एकीकरण के विरोध में सबसे ज़्यादा था तो ऑस्ट्रिया था, क्योंकि उस समय इन क्षेत्रों की थानेदारी ऑस्ट्रिया के जिम्मे ही थी। यूरोप वासियों के लिए किस देश का साहित्य और विज्ञान प्रेरणा का स्रोत रहा? बहुत ही अच्छा प्रश्न ये तैयार हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसको भी मान सकते हैं। यूनान के बारे में क्वेश्चन को बदल दिया है। जब भी यूरोप की बात आती है कि यूरोप को कौन से क्षेत्र से प्रेरणा मिलती है, यूरोप का पालना किसे कहते हैं, तो ये सारी चीज़ें आप लोग यूनान को ही कहेंगे, यूरोप की सभ्यता का पालना। इसके बाद जर्मनी की बात हो, लाल कुर्ती संगठन गैरीबाल्डी, जर्मनी में किस संघ की स्थापना की? नेपोलियन ने जो जर्मनी में संघ बनाया था, पैंतालीसवां क्वेश्चन, उसका नाम था राइन संघ। जर्मेनिया जर्मन राष्ट्र की प्रतीक, काबूर इटली का प्रधानमंत्री, रुमानीवाद एक सांस्कृतिक आंदोलन, जॉलवेरिन व्यापारिक संस्था। 1830 के बाद फ्रांस में संवैधानिक राजतंत्र आया। इटली और ये एक अच्छा क्वेश्चन है, इटली और जर्मनी वर्तमान में किस महादेश या महाद्वीप भी बोल सकते हैं हम इसको, किस महाद्वीप के अंतर्गत आते हैं? तो उत्तर आएगा यूरोप के अंतर्गत आते हैं। एक्ट ऑफ यूनियन सत्रह सौ सात में आई थी। इसके बाद मारियान फ्रांस, यूरोप के स्वतंत्रता संघर्ष में तुर्की की पराजय हुई थी। इस तरह से आप इन प्रश्नों के उत्तर नोट करते जाइएगा और लिखते जाइएगा। इटली के एक और लिखते जाइएगा अपनी कॉपी में। ये क्वेश्चन चौंसठ वो दोबारा रिपीट हो गया कि मैजनी का संबंध किस संगठन से था, कार्बोनरी से था। इसके बाद हम देखते हैं अगला क्वेश्चन पैंसठ से लेकर अड़सठ तक, पोलैंड के विद्रोह को किसने कुचल दिया था? और रूस ने कुचल दिया था। ये क्वेश्चंस के आंसर आपको तभी याद होंगे जब आप इनकी कॉन्सेप्चुअल स्टडी करोगे, और कॉन्सेप्चुअल स्टडी के लिए आपको जो कंटेंट तैयार किए हैं उनको बहुत ज़रूरी है देखना। यूनान, ये भी दोबारा से ये क्वेश्चन भी, ये वाला क्वेश्चन भी रिपीटेड है, ऊपर इसका वर्णन किया गया है। एक अच्छा क्वेश्चन है कि यूनान के स्वतंत्रता संघर्ष में कौन सा ब्रिटिश कवि शहीद हुआ था? तो लॉर्ड बायरन शहीद हुए थे, उनको बुखार आ गया था और ये खत्म हो गए थे। पैसा इकट्ठा करके ये यूनान के स्वतंत्रता संघर्ष के लिए जा रहे थे, इंग्लैंड के कवि थे ये। जॉलवेरैन की स्थापना प्रशा ने की थी, ये क्वेश्चन भी रिपीट है। यूरोपीय सभ्यता का पालना यूनान को कहा जाता था। तो इस तरह से ये वस्तुनिष्ठ प्रश्न इतने सारे हैं, इनको आप लोग देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा और क्वेश्चंस परीक्षा में आते हैं तो इनको हल कर लीजिएगा, ठीक है ना। तो इस तरह से आपके सामने पचासी छियासी के करीब हमने वस्तुनिष्ठ क्वेश्चंस रखे हुए हैं। इनमें से पाँच छः क्वेश्चन रिपीट हो सकते हैं, तो फिर भी अस्सी, पचहत्तर अस्सी के बीच के प्रश्न हैं जो आपके काम में आएंगे। इसके बाद एक या दो अंक के प्रश्न, राष्ट्र किसे कहते हैं? तो राष्ट्र जब किसे कहते हैं की बात आएगी तो रेनन के अनुसार राष्ट्र समान भाषा, नस्ल या धर्म से क्षेत्र बनता है। इस बात की वह आलोचना करता है कि समान भाषा, समान नस्ल, समान धर्म, समान क्षेत्र के लोग जो बनाते हैं उसको राष्ट्र नहीं कहते। राष्ट्र जो है एक लंबे प्रयासों, त्याग, निष्ठा का चरम बिंदु होता है, यह रेनन कहता है। राष्ट्र राज्य क्या है? तो राष्ट्र राज्य जो है एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र उन लोगों का गृह क्षेत्र बन जाता है जिनकी सांस्कृतिक, ऐतिहासिक, भाषाई और धार्मिक धरोहर साझी होती है, एकजुट होते हैं जिसके अंतर्गत। आप राष्ट्रवाद से क्या समझते हैं? भाई राष्ट्रवाद, वाद शब्द लग गया मतलब किसी के प्रति पूर्णतः समर्पण प्रदर्शित करना। भाई भतीजावाद अपने भाई भतीजों के प्रति समर्पित करना। राष्ट्रवाद अपने राष्ट्र के प्रति पूर्ण समर्पण घोषित करना। इसके बाद जनमत संग्रह, इसके बारे में भी हम देख चुके हैं। निरंकुशवाद, मेरा वचन ही शासन। उदारवाद, लिबरलिज्म, आज़ादी की बात करना। रूढ़िवाद, आज़ादी की तो बातें नहीं करना, राजा की बात करना, राजा ही राजा, मेरा वचन ही शासन वाली चीज़ें। निरजाति, निरजाति एथनिक से आप क्या समझते हैं? ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, महत्वपूर्ण हो सकता है, इसको आप लोग देख लीजिएगा। यूटोपिया, एक ऐसा स्वप्न जो साकार ना हो सके। नारीवाद, नारीवाद मतलब महिलाओं के लिए, उनके राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक उत्थान के लिए पूरी तरह से संघर्ष करना मतलब नारीवाद कहलाता है। रूपक, किसी अमूर्त विचार को स्वरूप देना व्यक्ति या चीज का रूपक कहलाता है। अमूर्त विचार, जैसे अब हमको पता है कि ईर्ष्या या लालच को हम कोई फोटो या उसमें दर्शा नहीं सकते, लेकिन फिर भी अगर हम उसको किसी तरह से किसी कार्टून बना के या कोई चित्र बना के दर्शा पाए तो उसको हम रूपक कहते हैं। जर्मेनिया मारियान के बारे में बता चुके हैं, ऑटोमन साम्राज्य आप जानते ही हैं। फ्रेडरिक सारियो कौन था ये जानते हैं, चित्रकार था ये। नेपोलियन बोनापार्ट, नेपोलियन बोनापार्ट बहुत ही ज़बरदस्त आदमी है। 15 अगस्त को इसका जन्म हुआ था और कल मतलब 15 अगस्त 2021 है कल, और 15 अगस्त को इसका जन्मदिन मनाया जाता है फ्रांस में। काबूर इटली से जुड़ा हुआ था, मैजिनी इटली से जुड़ा हुआ था। मैजिनी का जन्म 1807 में जेनोवा में हुआ था। यंग इटली की स्थापना मैजिनी ने की थी। जर्मन पंचांग किसने बनाया था? जर्मन पंचांग बनाया था एक पत्रकार एड्रियास रेबनॉन ने। रेबमान का ध्यान रखिएगा। बैंक ऑफ फ्रांस नेपोलियन। लोगों को अपनी आज़ादी मुट्ठी में कर लेनी चाहिए, ये उसी चित्र में लिखा हुआ नीचे दिखाई देता है, एंड्रियास रेबमान का कहना है ये। इसके बाद ये क्वेश्चन आप देखेंगे, ये हो गया। जॉल वेराइन क्या था? व्यापारिक संगठन था। वोट देने का अधिकार मताधिकार को कहा जाता है। फ्रांस छींकता है तो सर्दी जुकाम यूरोप को होता है, मेटरनिक कहता है। विचारधारा क्या कहलाती है? विचारों का एक समूह होता है, जो व्यक्ति किसी खास विचार से जुड़ा हुआ हो, एक जैसे विचारों के समूह को विचारधारा कहते हैं। जर्मनी के एकीकरण के प्रमुख निर्माता कौन थे? तो विलियम फर्स्ट और चांसलर बिस्मार्क। इटली के एकीकरण में मैजिनी, काबूर, गैरीबाल्डी और वहाँ का राजा विक्टर एमेनुअल द्वितीय। चार्ल्स प्रथम ने यहाँ पर एकीकरण की शुरुआत कर दी थी। विश्व को फ्रांसीसी क्रांति की देन स्वतंत्रता, बंधुता और न्याय। राइन संघ की स्थापना कब और किसने की? राइन संघ की स्थापना 1804 के आसपास नेपोलियन के द्वारा की गई थी, जर्मनी का एकीकरण करते हुए। बिस्मार्क का परिचय दें। तो ये सारी चीज़ें जो है ये क्वेश्चन आंसर के रूप में जरूर यहाँ है, लेकिन जब आप जर्मनी का एकीकरण पढ़ेंगे तो उसमें बिस्मार्क का परिचय मेरे द्वारा दिया गया और जर्मनी के एकीकरण में क्या भूमिका निभाई वो भी वहाँ पर लिखा है। आप इसका उत्तर यहाँ पर देख रहे हैं। वियना कांग्रेस के उद्देश्य, वियना संधि के उद्देश्य भी आप देख रहे हैं। इस तरह से ये प्रश्न उत्तर को आप हल करते जाएंगे और देखेंगे। उदारवाद का अर्थ बताइए, दोबारा आगे ये क्वेश्चन। शुल्क संघ क्या है, यानी जॉलवेराइन को शुल्क संघ के नाम से भी जाना जाता है। मैजिनी ने दो भूमिगत संगठन कौन कौन से बनाए थे? यंग इटली और यंग यूरोप नाम के दो संगठन बनाए थे। कुस्तुनतुनिया की संधि 1832 में हुई थी। रुमानीवाद एक सांस्कृतिक आंदोलन था जिसने लोगों के अंदर सामूहिक साझी विरासत की अनुभूति कराई थी। कैरोल कुर्पिस्की पोलैंड से संबंधित थे। अच्छा, एक बात और, इसमें सही जोड़ी के अंतर्गत आपसे पूछा जा सकता है, एक तरफ नाम दे देंगे कैरोल कुर्पिस्की, लॉर्ड बायरन और अन्य कवियों में योहान गॉटफ्रीड और इस तरह से नाम दे दिया जाएगा देलाक्रोवा, और दूसरी तरफ लिख दिया जाएगा जर्मनी, यूनान, पोलैंड और अन्य नाम। अब आप इनकी जोड़ी बनाइए। इस तरह से भी आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि सही जोड़ी सुमेलित कीजिए। तो इस तरह के क्वेश्चन भी आप बना लीजिएगा। आपको यदि लगता है कि हाँ कुछ क्वेश्चंस आपके समझ में नहीं आ रहे हैं या आपको कोई नया प्रश्न आपके मन में आ रहा है, तो उन नए प्रश्नों को भी आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, उनको भी मैं पीडीएफ में जोड़ करके और नई पीडीएफ अपलोड कर दूंगा, लिंक वही रहेगी, आप उसमें टेंशन लेने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। तीन अंकों के प्रश्न इस तरह से बनेंगे कि राष्ट्र राज्य की तीन विशेषताएं लिखिए, फ्रांस की फ्रांसीसी सेना का शुरुआती उत्साह शीघ्र ही लोगों में विरोध का कारण बन गया। ये एक बहुत अच्छा प्रश्न है, यदि आप यदि आप गहराई से पढ़ते हैं ये इस प्रश्न का उत्तर आप दे पाएंगे। फ्रांसीसी सेना का शुरुआती उत्साह विरोध का कारण इसलिए बन गया चूंकि नई प्रशासनिक व्यवस्था में राजनीतिक स्वतंत्रता नहीं मिल रही थी, समानता जरूर मिली थी। बढ़े हुए कर, सेंसरशिप और बाकी यूरोप को जीतने के लिए फ्रांस की सेना में ज़बरदस्ती जीते हुए क्षेत्र के लोगों की भर्ती की जा रही थी। ऐसे बहुत सारे तमाम कारण थे जिससे नेपोलियन से भी लोग रुष्ट होने लगे थे और इसी का फ़ायदा उठाकर 1815 में उसके खिलाफ उसके खिलाफ युद्ध रचा जाता है और उसको हरा करके निर्वासित कर दिया जाता है। योहन गॉटफ्रीड के बारे में लिखना है। चार अंकों के प्रश्न, मतलब या तो आप चार चार पॉइंट लिख दीजिए या लगभग डेढ़ सौ शब्दों में आप अपने उत्तर लिख दीजिए। इस तरह से आप इन प्रश्नों के उत्तर हल करेंगे। और इसके बारे में पूरी चीज़ ज़्यादा पढ़ के इसलिए नहीं बता रहा हूँ चूँकि पीडीएफ ऑलरेडी इसकी पीडीएफ की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध करा दी गई है। आप उस पीडीएफ को डाउनलोड करें और उसको पढ़ें। यदि आपको कोई भी पॉइंट में कोई कंफ्यूजन रहता है तो उससे रिलेटेड जो वीडियो है वो देखें आप। उस वीडियो की लिंक भी पीडीएफ में भी सबसे ऊपर दी हुई है और आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी सारे वीडियोस की लिंक दी हुई है, तो आप उन वीडियोस को देखें, इसके बाद क्वेश्चन हल करें। अपनी भाषा में भी आप चाहें तो लिख सकते हैं, ऐसा नहीं है कि जो भाषा मैंने लिखी है यहाँ पर उत्तर की वही भाषा आप लिखें। आप अपनी भाषा में पॉइंट बना करके एक दो तीन चार उस तरह लिख सकते हैं या अलग तरह से अगर आप लिखना चाहते हैं तो वो भी लिख सकते हैं। अब सबसे महत्वपूर्ण चीज़ जो है वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ये पाँच अंकों के क्वेश्चंस के बाद में, वह है परियोजना कार्य। परियोजना कार्य जो हमारे द्वारा किए गए हैं वह कैसे होंगे, चलिए देखते हैं। ये पहला कार्य, आपकी राय में चित्र एक किस प्रकार कल्पना दृष्टि कल्पनादर्शी दृष्टि को प्रतिबिंबित करता है, इसको आप समझ लीजिए। यहाँ पर लिखा हुआ है कि फ्रेडरिक सारियो ने एक यूटोपियन विजन बनाया था। आपके अनुसार ऐसा क्यों लगता है कि यह लगभग असंभव दिखने वाला आदर्श है? तो उसका यहाँ पर दिया हुआ कारण कि फ्रांसीसी कलाकार फ्रेडरिक सारियो ने राष्ट्रों से बनी दुनिया के सपने को तैयार किया था और उसके प्रिंट में जर्मन लोगों को एक सामान्य झंडे में दिखाया है, मतलब जर्मनी को एक बता दिया है। मतलब उस समय जो फ्रेडरिक सारियो ने जर्मनी का ध्वज दिखाया है वह तब जर्मनी नाम का एकीकृत राष्ट्र था ही नहीं। 1848 में चित्र बना था और 1871 में जर्मनी का एकीकरण हुआ है। तो उस समय के हिसाब से अगर देखा जाए तो सारियू का यह विजन यूटोपियन विजन के अंतर्गत आता है। रेनन की समझ के अनुसार राष्ट्र की विशेषताओं का संक्षिप्त वर्णन कीजिए, ये दिया हुआ नीचे तीन चार पॉइंट्स में। उन राजनीतिक उद्देश्यों का विवरण दें जिन्हें आर्थिक कदमों द्वारा हासिल करने की उम्मीद प्रोफेसर फ्रेडरिक लिस्ट को है, तो ये आपके दी हुई है नीचे। तो इस तरह से फ्रेडरिक लिस्ट की बात कर सकते हैं हम। फ्रेडरिक सारियू चित्रकार था, फ्रेडरिक लिस्ट अर्थशास्त्री था, ध्यान रखिएगा। वियना कांग्रेस के बाद हुए परिवर्तन आपको इस तरह से दिखाई देंगे, ये यहाँ पर आपको दिख रहा है। ये वियना कांग्रेस के बाद जर्मनी को विभाजित कर दिया गया था, फ्रांस के बहुत सारे क्षेत्र इधर उधर ये बीच में स्थापित कर दिए गए थे, इटली की व्यवस्था चेंज कर दी गई थी, ऐसे तमाम परिवर्तन कर दिए गए थे। इसके बाद इस चित्र में व्यंग्यकार क्या दर्शाने का प्रयास कर रहा है, आप परियोजना पाँच में देखिए। परियोजना छः राष्ट्रीय पहचान के लिए निर्मित होने में भाषा और लोक परंपराओं के महत्व पर चर्चा कीजिए। उन चर्चाओं के बिंदु, तीन बिंदु हमने आपके सामने यहाँ रखे हुए हैं, इनको आप देखिएगा। परियोजनाकार बुनकरों के विद्रोह का वर्णन करना है, तो ये आपके सामने बुनकरों का विद्रोह है। ये परियोजना आठ, परियोजना कार्य नौ, ऐसे इन परियोजना कार्य मतलब प्रोजेक्ट वर्क जो आपके सामने दिख रहे हैं, इनको आप लोग विधिवत तरीके से चाहे तो नोट कर लें या ये पीडीएफ की प्रिंट आप लोग ले लीजिए और इन प्रिंट्स के माध्यम से आप इनको याद करने की कोशिश कीजिए। देखिए, हम आपको e-Classes By Manish Sir के माध्यम से सारी चीज़ें उपलब्ध करा सकते हैं, लेकिन उपलब्ध एक चीज़ नहीं करा सकते और वह है आपकी पढ़ाई के प्रति रुचि जगाना। आपकी पढ़ाई के प्रति रुचि जागरण का काम आपके अंदर से ही आपको पैदा करना पड़ेगा। यदि आप ऐसा करने में सफल होते हैं तो आप यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय को बहुत अच्छे से समझते हैं और ये जो सारे प्रश्नोत्तर हैं इनको आप बहुत अच्छे से एग्जाम में हल कर सकते हैं। आज के लिए इतना काफ़ी है। अब मैं आपसे इजाज़त लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत।